तो बिहार में भी भाई सूफी संत यहाँ पर दोस्तों पहुंचे। तो बिहार में सूफी और सूफी संतों को <coughs> लेकर के अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों, तो बिहार तुर्की सत्ता के स्थापना के साथ ही इस्लाम के संपर्क में आया और उन्हीं के साथ साथ दोस्तों बिहार में सूफीवाद, सूफी परंपरा की भी एंट्री हुई। तो बिहार में तुर्क सत्ता की स्थापना के पूर्व सूफियों का प्रादुर्भाव हो चुका था, यानी सूफी यहां पर पहुंच चुके थे। बिहार के या हिंदुस्तान के इस क्षेत्रों में दोस्तों सूफी परंपरा जो रही थी <clears throat> वो दो चीजों का मिक्सचर हो गया था, मिश्रित स्वरूप लेकर के हम लोगों के सामने आ रहे थे। एक तो उनके पास उनकी इस्लामिक विरासत और हिंदू कला संस्कृति, इन दोनों को मिला करके दोस्तों सूफी परंपरा, हिंदू धर्म के संगीत और अंश, इन दोनों को लेकर के वो आगे की ओर बढ़ी, जिसके कारण इसमें दोस्तों हिंदू धर्म के लोग भी इस क्षेत्र से काफी तेजी से जुड़ते चलते चले गए। बिहार में दोस्तों अगर सबसे पहले देखा जाए तो चिश्ती सिलसिले के लोग, सूफी संप्रदाय के दोस्तों जो संप्रदाय होते हैं, जो समूह उनके अलग अलग होते हैं, उनको सिलसिला बोलते हैं। उनको क्या बोलते हैं? सिलसिला। तो बिहार में जो सबसे पहले एंट्री हुआ वो चिश्ती सिलसिला था। कौन सा? चिश्ती सिलसिला। ये दोस्तों मनेर में आकर के बसने वाले जो इमाम ताज फकीह, बिहार में सर्वप्रथम महत्वपूर्ण संतों में इनका नाम दर्ज होता है, जो कि चिश्ती सिलसिले को इन्होंने बिहार के क्षेत्र में स्थापित किया। इनके अलावा दोस्तों इसमें अगर देखा जाए पटना के नजदीक पीर साहबुद्दीन जगजोत, इसके अलावा दोस्तों हाजीपुर के सैयद इब्राहिम चिश्ती एवं दक्षिण बिहार में शेख अली का नाम उल्लेखनीय रूप से निकल करके आया। और इसके बाद दोस्तों जो सूफी में अलग अलग परंपराएं बनने लगी, जैसा कि आप जानते हैं इसमें चिश्ती संप्रदाय है, कादरी संप्रदाय है, सोहरावर्दी संप्रदाय है, मदारी और फिरदौस, ये सूफी के अलग अलग सिलसिले हैं। बिहार में दोस्तों ये सब आए, बिहार में चिश्ती भी आया, कादरी भी रहा, सोहरावर्दी भी रहा, <coughs> मदारी भी रहा, फिरदौसी भी रहा। लेकिन दोस्तों बिहार में जिस सूफी परंपरा को सबसे अधिक लोकप्रियता मिली थी वो था फिरदौसी। कौन सा? फिरदौसी। तो बिहार में सबसे अधिक लोकप्रिय फिरदौसी सिलसिला को मिला था। सबसे अधिक लोकप्रियता किसको मिली थी? फिरदौसी सिलसिला को। ये आपके एग्जाम में बार बार पूछता है। और इसके प्रवर्तक में अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो इसके प्रवर्तक थे संत मखदूम, ध्यान रखना, मखदूम शरफुद्दीन या हवा मनेरी, जो कि दोस्तों मनेरी क्षेत्र से संबंध रखते थे। और ये मनेरी कहां पर था? ये बंगाल और बिहार के हिस्से के बीच में दोस्तों मनेरी एक चर्चित स्थान है, ये स्थल है। वहीं पर मखदूम शरीफुद्दीन या हवा मनेरी का जन्म हुआ था, जिन्होंने बिहार में फिरदौसी सिलसिले को लोकप्रिय बनाने का प्रयास किया था। तो मनेरी का जन्म दोस्तों 1290 में हुआ था, ध्यान रखना। मनेर सुनार गांव, वर्तमान में ये बांग्लादेश तक की यात्रा कर ज्ञान प्राप्त करने के बाद राजगीर बिहार शरीफ में साधना की और धर्म के प्रचार प्रसार में लीन हो गए। तो इन्होंने दोस्तों बिहार शरीफ, राजगीर और बिहार शरीफ के क्षेत्र को अपना केंद्र बनाया था, जहां से ये कार्य कर रहे थे।
इन लोगों ने दोस्तों अपने सिद्धांतों में खास करके जो गरीब थे, जिनको दरिद्र या पीड़ित कहा जाता है, उन लोगों को राहत देने के लिए, उनके प्रति संवेदना व्यक्त करने के लिए उनको अपने साथ सम्मिलित किया हुआ था और उनको ज्ञान और उपदेश के पात्रों को लेकर के ये आगे की ओर बढ़ते थे, जो इनकी विशेषता थी, ध्यान रखना। दोस्तों मदनेरी साहब, रचना आदुल मुर्दीन, इन्होंने एक रचना भी की हुई थी जिसकी रचना का नाम आदबुल मुर्दीन था, जो कि दोस्तों सूफी संतों के लिए क्या होती है, इनके ज्ञान और इनका जो दर्शन रहा, इन सब का संग्रह इसमें उपस्थित किया जाता है। तेरह सौ इक्यासी में इनकी मृत्यु हो गई थी। इसके अलावा दोस्तों एक संप्रदाय है दरियापंथी संप्रदाय। दरियापंथी संप्रदाय के संस्थापक संत कवि दरिया साहेब थे और इनका जन्म दोस्तों मुसलमान दर्जी परिवार में रोहतास जिले के अंतर्गत हुआ था। तो इन्होंने बिहार में दरियापंथी संप्रदाय को स्थापित किया था।